मेरे पैरे देश्वासियों नमश्कार जब मैं मन की बात करता हूँ तो ऐसा लगता है जैसे आपके बीच आपके परिवार के सदस्य के रुप में उपस्तित हो। हमारी छोटी छोटी बातें हैं जो एक दूसरे को कुछ सिखा जाएं जीवन के खटे मिठे अनुभव जो जीवर के जीने की प्रेणा बन जाएं बस यही तो है मन की बात आज 2021 की जन्वरी का आखरी दिन है। क्या आप भी मेरी तरह यह सोच रहे हैं कि अभी कुछी दिन पहले तो 2021 की शुरू हुआ था। लगता ही नहीं कि जन्वरी का पूरा महिना बिद गया है। समय की गती इसी को तो कहते हैं। कुछ दिन पहले की ही तो बात लगती हैं। जब हम एक दुसरे को शुपका मनाई दे रहे थे। फिर हमने लोडी मनाई, मकरसंक्रांती मनाई, पॉंगर, बीहु मनाया। देश के अलग-अलग हिस्सों में त्योहार होगी धूम रही। 23 जन्वरी को हमने नेता जी सुभाजन दबोष के जन्वदीन को पराकरम दिवस के तोर पर मनाया। और 26 जन्वरी को गनतंत्र दिवस की शांदार परेड भी देखी। राश्पती जी द्वारा संसत के संयुक्त सत्र को समधन के बाद बजट सत्र भी शुरू हो गया है। इन सभी के बीच एक और कार्य हुआ जिसका हम सभी को बहुत इंतिजार रहता है। ये हैं पद्म पुरुसकारों की गोश्णा। राश्ट ने असाधारन कार्य कर रहे लोगों को उनकी उबलब्तियां और मानवता के प्रती उनकी योगदान के लिए सम्मानित किया। इस साल भी पुरुसकार पाने वालों में बेलोग शामीद है जिनोंने अलग-अलग शेत्रों में बहतरीन काम किया है। अपने कामों से किसी का जीवन बढ़ला है देश को आगे बढ़ाया है यानि जमीनी स्तर पर काम करने वाले अनसंग हिरोज को पदमसम्मान देने की जो परमपरा देश ने कुछ वर्ष पहले शुरू की थी वो इस बार भी कायम रखी गई है। मेरा आप सभी से आगरह है कि इन लोगों के बारे में उनके योगदान के बारे में जरूर जाने परिवार में उनके बारे में उनके चर्चा करें। देखिएगा सबको इससे कितनी प्रणा मिलती है। इस महिने क्रिकेट पीच से भी भहुत अच्छी खबर मिली। हमारी क्रिकेट टीम ने शुरूराती दिक्कतों के बाद सांदार वापसी करते हुए आस्ट्रेलिया में सिरीज जीती। हमारे खिलाडियों का हाड़ वर्क और टीम वर्क प्रेरित करने वाला है। इन सब के बीच दिल्ली में 26 जनवरी को तिरंगा का अपमान देख देश भावत दुखी भी हुआ। हमें आने वाले समय को नई आशा और नविंता से भरना है। हमने पिछले साल असाधारन सैयम और साहस का परिशे दिया। इस साल भी हमें कड़ी महनत करके अपने संकल्पों को सिद्ध करना है। अपने देश को और तेज गती से आगे ले जाना है। मेरे प्यारे देशवासियों इस साल की सुरुवात के साथ ही करोना के खिलाब हमारे लड़ाई को भी करीब करीब एक साल पूरा हो गया है। जैसे करोना के खिलाब भारत के लड़ाई एक उधान बनी है। वैसे ही अब हमारा वैक्सिनेशन प्रोग्रेम भी दुनिया में एक मिसाल बन रहा है। आज भारत दुनिया का सबसे बड़ा कोवीड वैक्सिन प्रोग्रेम चला रहा है। आप जानते हैं और भी ज़्यादा गर्वी की बात क्या है। हम सबसे बड़े वैक्सिन प्रोग्रेम के साथ ही दुनिया में सबसे तेज गती से अपने नागरिकों का वैक्सिनेशन भी कर रहे हैं। स्रिफ 15 दिन में भारत अपने 30 लाग से जादा करोना वरियर का ठिका करन कर चुका है। जबकि अमेरिका जैसे समरुद्ध देश को इसी काम में 18 दिन लगे थे और ब्रिटेन को 36 दिन साथियों मेड इन इंडिया वैक्सिन आज भारत की आत्म निर्भरता का तो प्रतिक है ही भारत के आत्म गवरों का भी प्रतिक है। नमो एप पर यूपी से बाईहमान सुयादव ने लिखा है कि मेड इन इंडिया वैक्सिन से मन में एक नया आत्म विश्वास आ गया है। मदुरई से किर्टी जी लिखती है कि उनके कई विदेशी दोस्त उनको मेसेज भेज कर भारत का सुक्रिया अदा कर रहे है। किर्टी जी के दोस्तों ने उन्हें लिखा है कि भारत ने जिस तरह कोरोना से लड़ाई में दुनिया की मदद किये है। उससे भारत के बारे में उनके मन में इज्जत और भी बढ़ गई है किर्ती जी देश का ये गवरोगान सुनकर मन की बात के सोताओं को भी घर्व होता है आजकल मुझे भी अलग-अलग देशों के राष्टपती और प्रधानन्त्रियों के तरफ से भारत के लिए ऐसे ही संदेश मिलते हैं आपने भी देखा होगा अभी ब्रजील के राष्टपती ने ट्वीट करके जिस तरह से भारत को धन्यवाद दिया है वो देखकर हर भारतियों कितना अच्छा लगा हजारों किलोमेटर दूर दुनिया के दूर सुदूर कौने के निवासियों को रामायन के उस प्रसंग की इतनी गहरी जानकारी है उनके मन पर गहरा प्रभाव है ये हमारी संस्कृति की विशेस्ता है साथियों इस वैक्षिनेशन कारकम में आपने एक और बात पर अवशे ध्यान दिया होगा संकट के समय में भारत दुनिया की सेवा इसलिए कर पा रहा है क्योंकि भारत आज दवाओं और वैक्षिन को लेकर सक्षम है आत्म निर्भर है यही सोच आत्म निर्भर भारत अभियान की भी है भारत जितना सक्षम होगा उतनी ही अधिक मानवता की सेवा करेगा उतना ही अधिक लाब दुनिया को होगा मेरे प्यारे देश्वासियों हर बार आपकी धेर सारे पत्र मिलते हैं नमो एप और माय गौव पर आपके मेसेजीज, फॉन कॉल्स के माध्यम से आपकी बाते जानने का अफसर मिलता है इनी संदेशों में एक ऐसा भी संदेश है जिसने मेरा ध्यान खीचा ये संदेश हैं बहन प्रियंका पंडी जी का, 23 साल की बेटी प्रियंका जी हिंदी साहित्य की विद्यार्थी नी है और बिहार के सिवान में रहती है प्रियंका जी ने नमो एप पर लिखा है कि वो देश के 15 घरेलू परेटन सलो पर जाने के मेरे सुझाओ से बहुत प्रेडित हुई थी इसलिए एक जन्वरी को वो एक जगह के लिए निकली जो बहुत खास थी वे जगह थी उनके घर से 15 किलोमेटर दूर देश के पहले राश्पती डॉक्टर राजेंदर प्रसाजी का पैत्रुप निवास प्रेंकाजी ने बड़ी सुन्दर बात लिखी है कि अपने देश की महान विभूतियों को जानने की दिशा में उनका ये पहला कदम था प्रेंकाजी को वहाँ डॉक्टर राजेंदर प्रसाजी द्वारा लिखी के पुस्ते के मिली अनेक एतिहासिक तस्फिरें मिली वाकई प्रेंकाजी आपका ये अनुभव दूसरों को भी प्रेरित करेगा साथियों इस वर्ष से भारत अपनी आजाजी के 75 वर्ष का समहारो अमृत महोत्सव शुरू करने जा रहा है ऐसे में ये हमारे उन महानायकों से जुडि स्थानिये जगवों का पता लगाने का बहतरीन समय है जिन की वजह से हमें आजादी मिली साथियों हम आजादी के आंदोलन और बिहार की बात कर रहे हैं तो मैं नमो एप पर ही की गई एक और टिपणी की भी चर्चा करना चाहूँगा मुंगेर के रहने वाले जैराम विपलव जी ने मुझे तारापूर शहीद दिवस के बारे में लिखा है 15 फरवरी 1932 1932 को देश भक्तों की एक टोली के कई वील नवजवानों की अंग्रेजों ने बड़ी ही निर्ममता से हत्या कर दी थी उनका एक मात्र अपराद यह था कि वे बंदे मात्रम और भरत मा की जय के नारे लगा रहे थे मैं उन शहीदों को नमन करता हूँ और उनके साहस का स्रद्धापूरवक्स मरन करता हूँ मैं जैराम विप्लवजी को धन्यवाद देना चाहता हूँ वेक ऐसी घटना को देश के थामने लेकर आये जिस पर उतनी चर्चा नहीं हो पाई जितनी होनी चाहिए थी मेरे प्यारे देश्वासियों भारत के हर हिस्से में हर शहर कस्बे और गाओं में आजाजी के लड़ाई पूरी ताकत के साथ लड़ी गई थी भारत भूमी के हर कौने में ऐसे महान सपूतों और विरांगनाओं ने चन मलिया जिनोंने राष्ट के लिए अपना जीवन न्योचावर कर दिया ऐसे में यह बहुत महतोपुन है कि हमारे लिए किये गए उनके संगर्शों और उनसे जुड़ी यादों को हम संजोकर रखे और इसके लिए उनके बारे में लिखकर हम अपनी भावी पीडियों के लिए उनके इस मृतियों को जीवित रख सकते हैं मैं सभी देशवासियोगों और खास करके अपने युवा साथियों को आवान करता हूं कि ये देश के स्वतंतरता सेनानियों के बारे में आज़ादी से जुड़ी घटनाओं के बारे में लिखे अपने इलाके में स्वतंत्रता संग्राम के दौर की विर्ता की गाताओं के बारे में किताबे लिखे अब जबकि भारत अपने आजाजी के 75 वर्ष मनाएगा तो आपका लेखन आजाजी के नायकों के प्रती उत्तम सरद्धांजरी होगी यंग राइटर्स के लिए इंडिया 75 के निमीत एक इनिशेटिव शुरू किया जा रहा है इससे सभी राज्यों और भाषाओं के युवा लेखकों को प्रोचान मिलेगा देश में बड़ी संख्या में ऐसे विश्यों पर लिखने वाले राइटर्स तयार होंगे जिनका भारतिय विरासत और संस्कृति पर गहन अध्यान होगा हमें ऐसी उभरती प्रतिभाव की पूरी मदद करनी है इससे भविश की दिशा निर्धारित करने वाले थौट लीडर्स का एक वर्ग भी तयार होगा मैं अपने युआ मित्रों को इस पहल का हिस्सा बनने और अपने सहितिक कौशल का अधिक से अधिक उप्योग करने के लिए आमंत्रित करता हूँ इससे जुरी जानकारिया सिक्षा मंत्राले की वेबसाइट से प्राप्त कर सकते हैं मेरे पैरे देशवासियों मन की बात में स्थ्रोताओं को क्या पसंद आता है ये आप ही बहतर जानते हैं लेकिन मुझे मन की बात में सबसे अच्छा ये लगता है कि मुझे बहुत कुछ जानने सिखने और पढ़ने को मिलता है एक प्रकार से परोक्षरूप से आप सबसे जुड़ने का उसर मिलता है किसी का प्रयास, किसी का जजबा, किसी का देश के लिए कुछ कर गुजर जाने का जुनून ये सब मुझे बहुत प्रेरित करते हैं, उर्जा से भर देते हैं हैदराबाद के बोहिन पल्ली में एक स्थानिय सब्जी मंडी किस तरह अपने दाइत्वों को निभा रही है ये पढ़कर भी मुझे बहुत अच्छा लगा हम सब ने देखा है कि सब्जी मंडिया में अनेक वजहों से काफी सब्जी खराब हो जाती है ये सब्जी इधर उधर फैलती हैं गंगी भी फैलाती हैं लेकिन बोहिन पल्ली की सब्जी मंडी ने ताय किया कि हर रोच बचने वाली इन सब्जीयों को ऐसे ही फैका नहीं जाएगा सब्जी मंडी से जुड़े लोगों ने ताई किया इससे बिजली बनाई जाएगी बेकार हुई सब्जियों से बिजली बनाने के बारे में शाहदी आपने कभी सुना हो यही तो इनोवेशन की ताकत है आज बोहिन पल्डी की मंडी में पहले जो वेश्ट था आज उसी से वेल्थ क्रियेट हो रही है यही तो कच्रे से कंचन बनाने की यात्रा है वहां हर दिन करीब 10 टन वेश्ट निकलता है इसे एक प्लांट में एकटा कर लिया जाता है प्लांट के अंदर इस वेश्ट से हर दिन 500 यूनिट बिजली बनती है और करीब 30 किलो बायो फ्यूल भी बनता है इस बिजली से ही सबजी मंडी में रोश्णी होती है और जो बायो फ्यूल बनता है उससे मंडी की कैंटीन में खाना बनाया जाता है हैने कमाल का प्रयास ऐसा ही ये कमाल हर्याना के पंचकुला की बड़ाओद ग्राम पंचायत ने भी करके दिखाया है इस पंचायत के ख्षेत्रे में पानी की निकासी की समस्या थी इस वजह से गंदा पानी इदर दर फैल रहा था बिमारी फैलाता था लेकिन बड़ाओद के लोगों ने ताय किया इस वाटर वेज से भी वेल्ट क्रेट करेंगी ग्राम पंचायते पुरे गाउं से आने वाले गंदे पानी को एक जगह इखर्टा करके फिल्टर करना शुरू किया और फिल्टर किया हुआ ये पानी अब गाउं के किसान खेतों में सिचाई के लिए इस्तिमाल कर रहे है यानि प्रदुशान गंदगी और बिमार्यों से चुटकारा भी और खेतों में सिचाई भी साथियों परियावरन की रक्षा से कैसे आमदनी के रास्ते भी खुलते हैं इसका एक उधारन अरुनाचल प्रदेश के तवांग में भी देखने को मिला अरुनाचल प्रदेश के इस पहड़ी इलाके में सद्यों से मोन शुगू नाम के एक पेपर बनाये जाता है एक कागच यहां के स्थानिया शुगू शैंग नाम के एक पौधे की चाल से बनाते हैं इसलिए इस कागच को बनाने के लिए पैड़ों को नहीं काटना पड़ता है इसके अलावा इसे बनाने में किसी केमिकल का इस्तमाल भी नहीं होता है यानि ये कागज परियावरण के लिए भी सुरक्षित है और स्वास्ता के लिए भी एक वो भी समय था जब इस कागज का निर्यात होता था लेकिन जब आधुलिक तक्निक से बड़ी मात्रा में कागज बनने लगे तो ये स्थानिय कला बंध होने की कगार पर पहुँच गई अब एक स्थानिय सामाजिक कारकरता गौंबु ने इस कला को पुनरजिवित करने का प्रयास किया है इससे यहां के आधिवसी भाई बेनों को रोजगार भी मिल रहा है मैंने एक और खबर केरल की देखी है जो हम सभी को अपने दाईतों का एसास कराती है केरल के कोटियम में एक दिव्यांग बुजुर्ग है एनेस राजपन साब राजपन जी परालिसिस के कारण चलने में असमर्थ है लेकिन इससे स्वच्छता के प्रति उनके समर्पन में कोई कमी नहीं आई है वो पिछले कई सालों से नाव से वेमनार जील में जाते हैं और जील में फैकी गई प्लास्टिक की बोतले बहार निकाल करके ले आते हैं सोचिए, राजपन जी की सोच कितनी उची है, हमें भी राजपन जी से पुरहना लेकर स्वच्छता के लिए जहां संभव हो अपना योगदान देना चाहिए। मेरे पैरे देश्वासियों, कुछ दिन पहले आपने देखा होगा, अमेरिका के सैन फ्रांसिसको से बंगलोरू के लिए एक नौन स्टॉप फ्लाइट की कमान भारत की चार विमेन पाइलर्ट्स ने संभाली, दस हजार किलोमेटर से भी जादा लंबा सा भरताय करके ये फ्लाइट सवाद दो सो से अधिक यात्रियों को भारत लेकर आई, आपने इसमार 26 जन्वरी की परेड में भी गौर किया होगा, जहां भारतिये वायुसेना की दो विमेन अफिसर्स ने नया इतिहास रज दिया ह छेतर कोई भी हो, देश की महलाओं की भागिदारी लगातार बढ़ रही है, लेकिन अकसर हम देखते हैं कि देश के गावों में हो रहे इसी तरह के बढलाव की उतनी चर्चा नहीं हो पाती, इसलिए जब मैंने एक खबर मद्यपदेश के जबलपूर की देखी, तो मुझ ये लगा कि इसका जिक्रतों मुझे मन की बात में जरूर करना चाहिए, ये खबर बहुत प्रणा देने वाली है, जबलपूर के चीजगाओं में कुछ आदिवासी महलाएं एक राइस मिल में दिहारी पर काम करती थी, कोरोना वेश्विक महामारी ने जिस तरह दुन्या के हर व्यक्ति को प्रभावित किया, उसी तरह ये महलाएं भी प्रभावित हुई, उनकी राइस मिल में काम रूख गया, स्वाबाविक है कि इसので आमनी की भी दिकता आने लगी, लेकिन ये निराश नहीं हुई, इन्होंने हार नहीं मानी, इन्होंने ताह किया कि ये साथ मिल कर अपनी खुद की राइश मिल शुरू करेगी जिस मिल में ये काम करती थी वो अपनी मशीन भी बेचना चाहती थी इन में से मिना रहंग डाले जी ने सब महलाओं को जोड कर स्वयम सहायता समो बनाया और सबने अपने बचाई हुई पुझी से पैसा जुटाया जो पैसा कम पड़ा उसके लिए आजी वी का मिशन के तहट बैंक से करज ले लिया और अब देखिए इन आदिवासी बेहनों ने वही राइश मिल खरीड ली जिसमें वो कभी काम किया करती थी आज वो अपनी खुद की राइश मिल चला रही है इतने ही दिनों में इस मिलने करीब तीन लाख रुपिये का मुनाफ़ा भी कमा लिया है इस मुनाफ़े से मिनाजी और उनकी साथी सबसे पहले बैंक का लोन चुकाने और फिर अपने व्यापार को बढ़ाने के लिए तैयारी कर रही है कोरोना ने जो परिस्तित्यां बनाई उससे मुकाबले के लिए देश के कोने कौने में ऐसे अध्भूत काम हुए है मेरे प्यारे देश्वासियों अगर मैं आपसे बुंदेल खंट के बारे में बात करूँ तो वो कौन सी चीजे हैं जो आपके मन में आएगी इतिहास में रूची रखने वाले लोग इस ख्षेत्र को जांसी के रानी लक्ष्मिवाय के साथ चोड़ेंगे वहीं कुछ लोग सुन्दर और शांत ओर्चा के बारे में सोचेंगे कुछ लोगों को इस ख्षेत्र में पढ़ने वाली अत्यदिक गर्मी की भी याद आ जाएगी लेकिन इन दिनों यहां कुछ अलग हो रहा है जो काफी उत्सावर्दक है और जिसके बारे में हमें जरूर जानना चाहिए पिछले दिनों जांसी में एक महने तक चलने वाला स्ट्रॉबरी फेस्टिवल शुरू हुआ हर किसी को अस्षरे होता है स्ट्रॉबरी और बुंदेलखन लेकिन यही सच्चाई है अब बुंदेलखन में स्ट्रॉबरी की खेती को लेकर उत्साब बढ़ रहा है और इसमें बहुत बड़ी भूमी का निवाई है जांसी की एक बेटी गुर्लिन चावला ने लोकी छात्रा गुर्लिन ने पहले अपने घर पर और फिर अपने खेत में स्ट्रॉबरी की खेती का सफल प्रयोक कर यह विश्वात जगाया है कि जांसी में भी यह हो सकता है जांसी का स्ट्रॉबरी फेस्टिवल स्टे एट होम कंसेप पर जोर देता है इस महुत्सव के माध्यम से किसानों और युवाओं को अपने घर के पीशे खाली जगे पर या छट पर टेरेस गार्ण में बागवानी करने और स्ट्रॉबरी जुगाने के लिए प्रोसाइद किया जा रहा है नई टेक्नोलोजगी की मदद से ऐसे ही प्रयास देश के अन्नी हिस्सों में भी हो रहे है जो स्ट्रॉबरी कभी पाढ़ों की पहचान थी वो अब कच्की रेतिली जमीन पर भी होने लगी है किसानों की आई बढ़ रही है साथियों स्ट्रॉबरी फेस्टिवल जैसे प्रयोग इनोवेशन की स्परीट को तो प्रतसित करते ही है साथी यह भी दिखाते हैं कि हमारे देश का क्रिशिक शेत्र कैसे नई टकलोरजी को अपना रहा है साथियों खेति को आधुनिक बनाने के लिए सरकार प्रतिवद्द है और अनेक कदम उठा भी रही है सरकार के प्रयास आगे भी जारी रहेंगे मेरे पहरे देशवासियों कुछी दिन पहले मैंने एक वीडियो देखा वह वीडियो पस्चिम मंगाल के वेश्ट मिदनापुर्स्तित नया पिंगला गाउं के एक चित्रकार सरमुद्दिन का था वो प्रसंदता व्यक्त कर रहे थे कि रामायन पर बनाई उनकी पैंटिंग दो लाख रुपे में भीकी है इससे उनके गाउंवालों को भी काफी खुशी मिली है इस वीडियो को देखने के बाद मुझे इसके बारे में और अधिक जानने की इत्सुकता हुई इसी क्रम में मुझे पस्चिम मंगाल से जोड़ी एक बहुत अच्छी पहल के बारे में जानकारी मिली जिसे मैं आपके साथ जरूर साजा करना चाहूँगा परेटन मंत्राले के रीजिनल आफिस ने महिने की शुरू में ही बंगाल के गावों में एक इनक्रेडिबल इंडिया विकेंड गेटवे की शुरुआत की इसमें पस्चिम मिदनापूर बांकुरा बीर्भूम पुरूलिया पुर्वबर्धवान वहां के हस्त सिल्प कलाकारों ने विजिटर्स के लिए हैंडिक्राप बर्षोप आयोजित की मुझे यह भी बताया गया कि इनक्रेडिबल इंडिया विकेंड गेटवेक के दोरान हैंडिक्राप्स की जो कुल विक्री हुई वो हस्त सिल्प कारों को बहत प्रोसाइद करने वाली है देश भर में लोग भी नए नए तरीकों से हमारी कला को लोगपुरिये बना रहे हैं कोडिसा के राउर केला की भागिसरी साव को देख ली चीए वैसे तो वे इंजिनेरिंग की छात्रा है लेकिन पिछले कुछ महनों में उन्होंने पट्चीत्र कला को सिखना शुरू किया और उसमें निफूनता हासिल कर ली है लेकिन क्या आप जानते हैं कि उन्होंने paint कहां किया soft stones soft stones पर college जाने के राश्त में भागिसरी को इस soft stone मिले उन्होंने इन्हें एकत्र किया और साफ किया बाद में उन्होंने रोजाना दो गंटे इन पत्थरों पर पट्ट चित्र स्टाइल में पेंटिंग की, वह इन पत्थरों को पेंट कर उन्हें अपने दोस्तों को गिप करने लगी, लोकडाउन के दोरान उन्होंने बातलों पर भी पेंट करना शुरू कर दिया, अब तो व भविश्के उनके प्रयासों के लिए शुब कामना ही देता है। आर्ट एंड कलर्स के जरिये बहुत कुछ नया सिखा जा सकता है, किया जा सकता है। जारखन के दुमका में किये गए एक ऐसे ही अनुपम प्रयास के बारे में मुझे बताया गया। यहां मिडल स्कूल के एक प्रिंसिपल ने बच्चों को पढ़ाने और सिखाने के लिए गाउं की दिवारों को ही अंग्रेजी और हिंदी के अक्षरों से पेंट करवा दिया। साथी उसमें अलग-अलग चीत्र भी बनाए गये हैं। इससे गाउं के बच्चों को काफी मदद मिल रही हैं। मैं ऐसे सभी लोगों का अभिनादन करता हूं जो इस प्रकार के प्रयासों में लगे हैं। मेरे पहरे देश्वासियों, भारत से हजारों किलोमेटर दूर कई महासागरों, महादविपों के पार एक देश हैं जिसका नाम है चीले। भारत से चीले पहुंचने में बहुत अधिक समय लगता है। लेकिन भारतिय संस्कृति के खुश्बू वहाँ बहुत समय पहले से ही फैली हुई है। एक और खास बात ये हैं कि वहाँ पर योग बहुत अधिक लोगप्रिय हैं। आपको यह जानकर अच्छा लगेगा कि चीले की राजधानी शेंट्यागों में तिस से जादा योग विद्याले हैं। चीले में अंतराश्ट्य योग दिवस भी बड़े ही उत्साह से मनाया जाता है। मुझे बताया गया है कि हाउस अब डेपुटीज में योग दिवस को लेकर बहुती गर्मजोसी भरा महोल होता है। कोरोना के इस समय में इम्म्यूनिटी पर जोर और इम्म्यूनिटी बढाने में योग की ताकत को देखते हुए अब वे लोग योग को पहले से कहीं जादा महत्व दे रहे हैं। चीले की कॉंग्रेस यानि वहाँ की पर्लमेंट ने एक प्रस्ताव पारित किया है। वहाँ चार नमेंबर को नेशनल योगा डे गोशित किया गया है। अब आप ये सोच सकते हैं कि आखिर चार नमेंबर में इसा क्या है। चार नमेंबर 1962 को ही चीले का पहला योग संस्तान होजे राफाल एस्ट्राडा द्वारा स्थापित किया गया था। इस दिन को नेशनल योगा डे गोशित करके एस्ट्राडाजी को भी सरधानली दी गई है। चीले की पार्लमेंट द्वारा यह एक विशे सम्मान है जिस पर हर भारतिय को गर्व है। वैसे चीले की संसत से जुड़ी एक और बात आपको दिल्चस्प लगेगी। चीले सिनेट की वाइस प्रेशिडन का नाम रविंदरनात प्विंटे रौस है। उनका यह नाम विश्व कभी गुरुदेव टैगोर से प्रेशिद होकर रखा गया है। मेरे प्यारे देशवासियों माय गौपर महराष्टर के जालना के डॉक्टर स्वपनिल मंत्री और केरल के पलककर के प्रहला राजगोपान ने आगर किया है कि मैं मन की बात मैं सड़क सुरक्षा पर भी आपसे बात करूँ। इसी महने 18 जन्वरी से 17 फरवरी तक हमारा देश सड़क सुरक्षा माह यानी रोड सेफ्टी मंत्री मना रहा है। सड़क हाथ से आज हमारे देश में ही नहीं पूरी दुनिया में चिंता का विशय है। आज भारत में रोड सेफ्टी के लिए सरकार के साथ ही व्यक्तिगत और सामोईक स्तर पर कई तरह के प्रयास भी किये जा रहे हैं। जीवन बचाने के इन प्रयासों में हम सब को सक्रिय रूप से भागिदार बनना चाहिए। साथियों आपने ध्यान दिया होगा Border Road Organization जो सड़के बनाती हैं उससे गुजरते हुए आपको बड़े ही innovative slogans देखने को मिलते हैं। This is highway, not runway या फिर Be Mr. Late, then Late Mr. ये slogans सड़क पर सावधानी बरतने को लेकर लोगों को जागरूप करने में काफी प्रभावी होते हैं। अब आप भी ऐसे ही innovative slogans या catch phrases माई गौर पर भेज सकते हैं। आपके अच्छे slogans भी इस अभ्यान में उप्योग किये जाएंगे। साथियों, रोड सेफ्टी की बारे में बात करते हुए, मैं नमो एपर कोलकता की अपणा दास जी की एक पोस्ट की चर्चा करना चाहूँगा। अपणा जी ने मुझे फास्ट्रेक प्रोग्रेम पर बात करने की सला दी है। उनका कहना है कि फास्ट्रेक से यात्रा का अनुभवी बदल गया है। इससे समय की तो बचत होती हैं, टोल प्राजा पर रुकने, केस पैमेंट की चिंता करने जैसी दिक्कते भी खत्म हो गई है। अपणा जी की बात सही भी है। पहले हमारे यहाँ टोल प्राजा पर एक गाड़ी को आउसतन 7-8 मिनिट लग जाते थे। लेकिन फास्ट्रेक आने के बाद यह समय आउसतन सिर्फ देड़ दो मिनिट रह गया है। टोल प्राजा पर वेटिंग टाइम में कमी आने से गाड़ी के इंधन की बचत भी हो रही है। इससे देश वाजियों के करीब 21,000 करोड प्रे बचने का अनुमान है। यानि पैसे की भी बचत और समय क की भी बचत, मेरा आप सभी से आग रहें कि सभी दिशा निर्दोस्र का पानन करते हुए अपना भी ध्यान रखे और दूसरों का जीवन भी बचाएं। मेरे प्यारे देश्वासियों हमारी यहां कहा जाता है। हमारे संकल्प सिद्ध होते हैं। इसलिए 2021 की सुरुवात जिन लक्षों के साथ हमने की हैं उनको हम सब को मिलकर ही पुरा करना है। तो आईए हम सब मिलकर इस साल को सार्थक करने के लिए अपने अपने कदम बढ़ाएं। आप अपना संदेश, अपने एडियाज जरूर भेजते रहेगा। अगले महेने हम फिर मिलेंगे। इती विदा पुनर मिलना आए।